Today we will study lesson number six, a grain as big as a hen's egg. ठीक है, चैप्टर शुरू करने से पहले इसका टाइटल समझ लेते हैं। टाइटल सेज एक अनाज का दाना जो कि इतना बड़ा हो, इतना बड़ा हो जैसे कि मुर्गी का अंडा। मुर्गी का अंडा इस शेप का होता है, ओवल शेप का होता है, और अनाज का दाना इतना होता है। इतने होते होते ना, आपने कभी गेहूँ के दाने देखे हैं? गेहूँ के दाने इतने इतने, जैसे आपकी मम्मा फ्लोर बनवाती हैं और आप चपाती खाते हो, तो क्या कभी गेहूँ के दाने इतने बड़े हो सकते हैं? यही हम इस स्टोरी में पढ़ेंगे। ये एक पैरेबल है। पैरेबल होती हैं वो कहानियाँ जो मॉरल बेस्ड होती हैं, हमें कुछ शिक्षा देती हैं। ठीक है, ये कहानी बहुत पुरानी है, उस समय की है जब कि जिस समय की land and what it yielded was free for everyone. कोई भी किसी भी ज़मीन का मालिक नहीं होता था। जैसे आज आप कहते हो मैंने वहाँ पे लैंड खरीदी है, मैंने यहाँ पे लैंड खरीदी है आपके फादर ने, उस समय कोई ज़मीन ना कोई खरीदता था ना कोई बेचता था। एक्सक्यूज़ मी। और जो भी कुछ उपज होती थी, जो भी कुछ यील्ड होती थी, यानी कि क्रॉप जो भी फसल निकलती थी, वो भी सबके लिए फ्री होती थी, कोई भी उठा के ले जाओ। बस लोग मेहनत करते थे, फसल उगाते थे, उस फसल को कोई भी यूज़ कर सकता था, कहीं भी वो खेती कर लेते थे। तो बहुत ही भाईचारा था, कोई लड़ाई झगड़ा नहीं था। कहीं भी फसल उगाओ, उस पर मेहनत करो और उसके जो उसकी उपज होगी, उसकी जो यील्ड होगी, वो कोई भी यूज़ कर सकता है। ऐसे ही आप भी किसी और का यूज़ कर सकते थे। तो उतने पुराने जमे की समान की ये कहानी है। ठीक है, शुरू करते हैं। एक दिन कुछ बच्चे खेल रहे होते हैं। ठीक है, एक नैरो वैली की पास, नैरो वैली क्या होता है, जैसे ऐसे पहाड़ होते हैं ना, पहाड़ों के बीच का जो ये एरिया होता है ये वैली होता है। तो यहाँ पर कुछ बच्चे खेल रहे होते हैं। उन्होंने उन्हें एक चीज़ दिखती है जो कि अनाज के शेप की होती है। ठीक है, वो नीचे की तरफ झांकते हैं और वो देखते हैं कि उस अनाज में ऐसा सा एक थोड़ा सा कट है, ग्रूव है, थोड़ा सा निशान, ग्रूव एक निशान सा, बट वो इतनी बड़ी है जितनी बड़ी कि एग का एग एग होता है। ठीक है, उसी समय उसके वहाँ के पास में से एक ट्रैवलर जा रहा था, उसने भी वो चीज़ देखी और उसने बच्चों से वो एक पैसे में खरीद ली, यानी कि वो अनाज का दाना एक पैसे में उस ट्रैवलर ने खरीद लिया और उसने अपने शहर जाकर राजा को वो बेच दिया। इस क्यूरियोसिटी में, क्योंकि वो एक बहुत ही इंटरेस्टिंग सी चीज़ थी, किसी ने इतना बड़ा दा, दाना नहीं देखा था, आपने और मैंने भी नहीं देखा, हमने तो छोटे छोटे गेहूं के दाने देखे हैं। तो उसने भी, आदमी ने ही आगे बेच दी। अच्छा, फिर राजा ने सभा बुलाई, अपनी कोर्ट में सभा बुलाई और सारे ही जितने भी अक्लमंद समझदार लोग थे उन सबको बुलाया बिठाया और उन्होंने राजा ने ये सोचा और ये पूछा कि किसी को कुछ समझ आया, इसे देख कर दिखाया और पूछा किसी को समझ आया? कुछ हेड और टेल, कुछ आगा पीछा, कुछ कुछ आइडिया है कि ये क्या चीज़ है? और एक दिन जब वो चीज़ विंडो के किनारे पर रखी हुई थी तो एक जैसे विंडो का किनारा ही होता है, जैसे यहाँ विंडो के बेस में रखी हुई थी तो एक बाहर से एक हैन आती है और उसमें चोंच मार देती है और चोंच मारने से उसके अंदर छेद हो जाता है और जब छेद हो जाता है तो दिखता है कि अंदर तो उसके एक गेहूँ का दाना है, एक दाना है। और इतने में ही वो सब लोग उनको लेकर राजा के पास जाते हैं और वो बोलते हैं, ये तो ऐसा लग रहा है जैसे एक भुट्टे का दाना है। तो ये आइडेंटिफाई कर पाते हैं कि वो जो चीज़ है वो एक भुट्टे का दाना है। भुट्टा तो आपको पता होगा कौन? किंग भी चौंक जाते हैं और वो अपने समझदार लोगों से पूछते हैं कि पता करो इस तरीके के भुट्टे कहाँ उगते हैं। तो वो सारे जितने भी किंग के वाइज मैन थे वो सब पता करते हैं, वो सब सोचते हैं, ढूंढते हैं और फिर राजा के पास लौटते हैं और वो बोलते हैं, हमारे पास इसका कोई जवाब नहीं है, इस हमने सारी किताबें पढ़ ली हैं, हमें कहीं भी ये नहीं मिला कि किस तर, इस तरीके का अनाज कहाँ उगता है। लेकिन कुछ उनमें से कुछ कहते हैं शायद हमने अपने दादा और परदादाओं से सुना है कि इस तरीके के, इस साइज़ के, इस साइज़ के ग्रेन उनके ज़माने में उगा करते थे, अब तो बहुत ही छोटे छोटे दिखते हैं। तो राजा ने ऑर्डर दिया कि that very old peasant should be brought before him. सब, सबसे बूढ़ा वाला पीजेंट यहाँ पर लेके आओ। पीजेंट होता है कारीगर टाइप का, एक गरीब व्यक्ति होता है, मेहनती, हार्ड वर्किंग पीजेंट, उसको यहाँ पर लेके आओ और सर्वेंट से बोला कि ढूंढो ऐसा कोई भी इंसान और उसे किंग के आगे लेके आओ। फिर वहाँ पर एक आदमी आता है। अब उसकी अपीयरेंस पे ध्यान देंगे, बूढ़ा है, झुका हुआ है, मुंह पे बिल्कुल झुर्रियाँ सी पड़ी हुई हैं, मुंह बिल्कुल उदास सा पीला सा है, दांत नहीं है और किसी तरह वो दोनों पैरों पे बैसाखी लेकर लुढ़कता फुड़कता सा चलता हुआ राजा के सामने प्रस्तुत होता है। पीजेंट एक कारीगर सा। राजा ने उसको अनाज का दाना दिखाया और उससे पूछा कि भाई आपको पता है, आपने कभी ये देखा है? उसने अपने हाथों में वो लिया और राजा ने पूछा, can you tell us good man where such grain as this grew? क्या तुम बता सकते हो हे मनुष्य, हे, हे बूढ़े इंसान, क्या तुम बता सकते हो ये तुम इस तरीके के भुट्टे कहाँ उगे उगाए जाते हैं, तुम्हारी किसी फील्ड में उगते हैं क्या? तो old man was so deaf, old man थोड़ा सा डेफ होता है, बहरा था, उसे कुछ सुना ही नहीं आया ज़्यादा क्लियर सा।
उसे मुश्किल से कुछ समझ में आया, उसने जवाब दिया, नहीं, मैंने ऐसा कहीं नहीं देखा। ना तो मैंने ऐसा कभी बोया है, सो किया है, ना ही ऐसा कभी अपने खेत में से रीप किया है, माने कि निकाला है, और ना ही मैंने ऐसा कभी कुछ खरीदा है। मतलब उसने इनकार कर दिया बूढ़े व्यक्ति ने, जो हमें पिक्चर में दिख रहा है दो बैसाखी लेके, इसने उसे पहचानने से इनकार कर दिया कि ना तो उसने ऐसी ग्रेन कभी बोई है, ना ही कभी काटी है और ना ही कभी खरीदी है। But you might ask my father, उसने कहा लेकिन आप मेरे पिताजी से पूछ सकते हैं। He may have heard where such grain grew, क्या शायद उन्हें पता हो कि उस तरीके के अनाज, इस तरीके के भुट्टे के दाने कहाँ उगते हैं। ठीक है, तो राजा ने भाई संदेशा भेज दिया उसके पिताजी के यहाँ, इस बूढ़े इंसान के पिताजी, सोचो कितने बूढ़े होंगे, ये इतना बूढ़ा है, सुनाई भी नहीं आता, मुंह में दांत भी नहीं है। तो उसके फादर आते हैं, इसके फादर आते हैं। अब वो एक बैसाखी पे चल रहे हैं, दो बैसाखी पे चल रहा है, वो एक बैसाखी पे चलते आते हैं। राजा ने उनको फिर से वो ग्रेन दिखाया और पूछा कि क्या आप बता सकते हो ये क्रेन, ये इस टाइप के कौन कहाँ उगते हैं? इस आदमी को थोड़ा उससे बेटर दिखाई दे रहा था और बेटर ही सुनाई दे रहा था। क्या ऐसा आपने कभी अपने खेत में बोए हैं या उगाए हैं? Though the old man was rather hard of hearing, उसे भी ऊंचा सुनाई आ रहा था लेकिन बेटर, अपने बेटे से इससे बेटर था वो, इसका बाप, इसका father sorry. No, he said, I know I never sowed or reaped any grain like this in my field. As to buying, I never bought any, for in my life, in my time, money was not yet in use. वो बोलता है जी मालिक, राजा जी, मैंने ना तो ऐसा कभी बोया है ना ही कभी उगाया है, क्योंकि मेरे समय में इस तरीके के ग्रेन कभी नहीं दिखे और ख़रीदने की बात तो दूर ही है, क्योंकि मेरे समय में पैसा ही नहीं होता था, ख़रीदना नहीं होता था। हर कोई अपने अपने कॉर्न उगाता था और अगर ज़रूरत होती थी तो हम एक दूसरे से शेयर कर लेते थे corns. Ours was larger and yielded more, हमारा थोड़ा सा तो बड़ा था, तब ये तो इतना बड़ा है लगभग, हमारा थोड़ा इतना तो था, आजकल के तो इतने हैं, थोड़ा बड़ा था और बहुत ज़्यादा उसमें से प्रोड्यूस होता था, यील्ड निकलती थी, बहुत सारा आटा निकलता था। आप ऐसा करो कि मेरे फादर से पूछ लो, उन्होंने कहा था कि उनके टाइम में ग्रेन बहुत बड़े हुआ करते थे और काफ़ी आटा निकलता था, तो आप मेरे फादर को बुला लो। इनके फादर के फादर यानी कि इन बूढ़े इंसान के ग्रैंडफादर को बुलाओ। So the king sent for, king ने अपने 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 कोर्टियर्स को भेज दिया ओल्ड मैन के फादर को बुलाने के लिए। अच्छा, अब जब ओल्ड मैन के फादर आते हैं, ध्यान से सुनेंगे, तो वो बहुत आराम से अपने दोनों पैरों पे चलते हुए आते हैं। उनके पास कोई बैसाखी नहीं है, उसकी आंखों की विजन बहुत बेटर है, उसकी हियरिंग पावर भी बेटर है और वो काफ़ी क्लियरली बोल रहा है, डिस्टिंक्टली, उसकी आवाज़ बिल्कुल साफ है। तो राजा उनको वो कौन दिखाते हैं और जैसे ही वो कॉर्न देखते हैं, वो अपने हाथ में पकड़ लेते हैं वो grandfather. It was so long since I saw such a fine grain. और फिर वो बोलते हैं, ध्यान दीजिएगा, वो ग्रैंडफादर बोलते हैं, काफ़ी टाइम बाद मैंने इतना बड़ा, इतना ये ओरिजिनल ग्रेन देखा है। ये बिल्कुल उसी तरीके का है, ये ऐसा वो कहते हैं। Tell me grandfather said the king. King बहुत क्यूरियस हो जाते हैं, वो कहते हैं दादाजी ज़रा बताइए ऐसे और ऐसे ग्रेन कहाँ और कब उगते हैं? Have you ever bought any like this? क्या आपने ऐसा ग्रेन कभी कहीं से खरीदा था या कभी बोया था या कभी उगाया था अपने फील्ड में? बूढ़े अंकल या बूढ़े ग्रैंडफादर बोलते हैं, corn like this used to grow everywhere in my time. इस तरीके के कॉर्न तो हर किसी के खेत में उगते थे मेरे जमाने में। हमने कौन हमने कौन से ही अपनी ज़िंदगी, अपने यंग डेज गुजारे हैं और लोगों को खूब खिलाया है। हाँ, बहुत इस तरीके के काफ़ी काफ़ी कॉर्न हमने बोए हैं, काटे हैं और थ्रेश करें, यानी कि उसके कवर में से निकाले हैं। मतलब इस तरीके की खेती हमने काफ़ी करी है। तो किंग और क्यूरियस हो जाते हैं, वो बोलते हैं tell me grandfather, did you did you buy it anywhere और did you grow it at all yourself? कहीं से तुमने खरीदे थे? कहाँ से आया इसका पहला दाना या तुमने खुद ही उगाए थे? तो वो बूढ़ा आदमी, वो बूढ़े ग्रैंडफादर हंसते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट बात वो बताते हैं। In my time he answer, no one ever thought of such a sin. ऐसा अपराध, ऐसा गलत काम करने के बारे में किसी ने नहीं सोचा, ना ही कभी कुछ बेचा, ना ही कभी कुछ खरीदा। पैसे की तो बहुत दूर की बात है, किसी को पैसे के बारे में पता भी नहीं था। Each man had enough of his corn. हम सब मन लगा के खूब सारे कॉर्न उगाया करते थे और सबके पास अपने अपने कॉर्न होते थे, नहीं होते थे तो हम दूसरे को दे दिया करते थे, भाईचारे से रहते थे। तो राजा पूछता है, grandfather where was your field? आपकी फील्ड कहाँ पर थी जहाँ पर आप ये और आप ये कॉर्न कहाँ उगाया करते थे? तो ग्रैंडफादर रिप्लाई करते हैं, ध्यान से सुनिए, बहुत इंपॉर्टेंट लाइंस हैं। My field was God's earth. मेरी फील्ड थी भगवान की धरती, जहाँ भी मैं उगाया करता था वो ही मेरी फील्ड हो जाती थी। लैंड वॉज फ्री, लैंड आज़ाद थी, धरती आज़ाद थी, वो किसी की नहीं थी। This was a thing no man called his own. वो एक ऐसी चीज़ थी जिस जो कोई भी नहीं कहता था कि ये मेरी है, सिर्फ अपनी अपनी मेहनत हुआ करती थी। ठीक है, तो फिर से मैं आपको एक्सप्लेन करती हूँ। ग्रैंडफादर ने रिप्लाई करा कि धरती आज़ाद थी, जहाँ भी हम उगाना चाहते थे वहाँ उगा लेते थे और जो हम उगाते थे वो हम आपस में बांट लिया करते थे। ज़मीन किसी की नहीं होती थी, अपनी अपनी सिर्फ मेहनत होती थी, अपनी मेहनत के अकॉर्डिंग ही हम अपनी उपज करा करते थे। अब ये सुनकर राजा के मन में दो क्वेश्चन आते हैं और वो पूछता है, ठीक है मैं आपसे दो क्वेश्चन पूछना चाहता हूँ। मेरा पहला क्वेश्चन है, The first thing is why did the earth bear such grain then? उस समय इतने बड़े बड़े ग्रेन क्यों हुआ करते थे, इतने बड़े बड़े अनाज क्यों हुआ करता था और अब ऐसा होना क्यों बंद हो गया है? पहला क्वेश्चन ये था। दूसरा क्वेश्चन ये था कि जब आपका ग्रैंडसन यानी कि आपका पोता आया तो वो दो बैसाखी लेकर आया, आपका बेटा आया तो आप वो एक बैसाखी लेके आया, और जब आप आप आए तो आपने एक भी बैसाखी नहीं ली। आपकी आपकी जो आंखें हैं वो इतनी चमकीली हैं, इतना साफ देखती हैं, आपके दांत भी साउंड हैं, साउंड माने ठीक ठाक हैं, आपकी स्पीच भी बिल्कुल क्लियर है, लेकिन ये सब बातें उनमें क्यों नहीं हैं? ये डिक्लाइन क्यों होता जा रहा है? आप इतने स्वस्थ हैं इतनी उम्र में, आपका बेटा आपसे दुर्बल है और आपका ग्रैंडसन उससे भी दुर्बल है, ऐसा क्यों? ध्यान से सुनेंगे, बहुत ही मॉरल बेस्ड लाइंस हैं। ओल्ड मैन ने कहा, these things are so because man have ceased to live by their own labour. ऐसा इसलिए है क्योंकि इंसानों ने मेहनत करना छोड़ दिया है। And have taken to depending on the labour of others. इंसानों ने दूसरों पे दूसरों पे डिपेंड करना छोड़ शुरू कर दिया है। सब कोई दूसरे पे डिपेंड होते हैं। मैं अपने पैरों पे चल रहा हूँ, मेरा बेटा एक बैसाखी लेकर यानी कि एक बैसाखी की हेल्प से चल रहा है और मेरा ग्रैंडसन दोनों बैसाखी की हेल्प से चल रहा है। ये सब क्या है? ये है dependence on others. In old times man lived according to God laws. पुराने ज़माने में हर कोई इंसान भगवान के बनाए नियमों को पालन करता था। They had what their own what was their own and did not covet what others had produced. जो भी जितना भी उपज करता था वो उसमें ही सेटिस्फाई रखता था और वो नहीं चाहता था कि दूसरे ने क्या उगाया है, क्यों उगाया है, कितना उगाया है, सब कोई मतलब ही नहीं, सब कोई अपने अपनी दुनिया में रहता था, कोई किसी के प्रति ईर्ष्या या नफरत नहीं रखता था। तो यही यही इसका मॉरल है कि we should be happy, we should be content in whatever we have, we should not be dependent on others, we should not be jealous of others. This was the moral of the story. I hope you have understood it well. Children, if you have liked the video, don't forget to give a thumbs up to the video. The book exercises will be shared in the next video. Thank you. Stay tuned. Bye-bye.